नमस्कार दोस्तों आपका होम्मेड में स्वागत है और आज मैं आपके लिए एक अन्बॉक्सिंग वीडियो लेकर आया हूँ जो है जिबरानिक्स का एक मॉनिटर तो चलिए इसे जल्दी से अन्बॉक्स करते हैं अन्बॉक्स करना काफी आसान होता है बस कटर उठाईए और शुरू हो जाईए फिर इस तरह से इस बॉक्स को खुलने के बाद आपको कुछ प्लास्टिक की पनिया दिखाई देंगी जो कि आपके प्रोड़क्ट को तूपने फुटने से बचाने के लिए रखी गई है इसके बाद आपको फिर एक बॉक्स दिखाई देंगा मतलब बॉक्स के अंदर फिर एक बॉक्स फिर इस बॉक्स को आप भेग भी सकते हैं लेकिन अगर आप मेरी तरह क्रियेटिव इंसान है तो इसे रख दीजिए बाद में काम आ सकता है फिर इस दूसरे वाले बॉक्स पर आप कंपनी द्वारा दी गई कुछ जानकारी देख सकते हैं जैसे की 39.6 cm का इसका डिस्पले है और इसका रेजूलेशन है इसका रेजूलेशन है 1366 x 768 बाकी सभी जानकारी आपको वेबसाइट पर मिल जाएंगी चलिए इसे खोल लेते हैं यह एक HDMI सपोर्ट करने वाला मॉनिटर है लिकिन इसके साथ आपको HDMI केबल बिलकुल नहीं मिलती जो अपने आपने एक बुरी बात है इसके साथ आपको सिफ एक पावर केबल और एक PGA केबल ही मिलती है जिनकी कॉलिटी भी ठिक ठाक लग रही है इसके साथ आपको एक User Manual यानी User Guide भी मिलेंगा जिसे काफी तर लोग Ignore करते हैं अगर प्रोडक के Packing की बात करें तो कंपनी ने Packing इतने अच्छी नहीं दी है लेकिन इस बजेट में यह बहुत ठीक है चलिए इसके बारे में आपको कुछ बाते बता देता हूँ जो आपको पहले से ही पता भी होगा यह यहाँ पर आप Power Cable लगा सकते हैं और यहाँ पर HDMI Cable और यहाँ पर VGA Cable इसके बाद इसको इसके stand पर ऐसे रख दीजिए और यह Lock हो जाएंगा इसकी एक जलक आप इस वीडियो में देख सकते हैं प्राइस के हिसाब से इसकी Build Quality काफी जबजस्त हैं मैंने इसे 3400 रुपए में Amazon से खरीदा था प्राइस थोड़ी सी कम जादा हो सकती है मैंने Link description में दे रखिए आप चेक कर सकते हैं पीचे से देखने पर यह कुछ ऐसा दिखेंगा साथ ही साथ कुछ बटन्स भी देखने को मिल सकते हैं जिने इस्तमाल करते वक्त आपको काफी परिशानी होगी क्योंकि वो पिछली तरब से है लेकिन इस मॉनिटर का एक प्रमुख गुन यह है कि इस प्राइस रेंज में यह एक इकलोता ऐसा मॉनिटर है जो की HDMI सपोर्ट के साथ आता है मैं इसे पिछले साथ दिनों से यूज कर रहा हूँ तो मेरा अनुगव अच्छा रहा है यह सब थी बेसिक जानकारी अगर आप में से कोई इसके बारे में और भी जानना चाहता है तो वो सिर्फ नीचे कमेंड करने का कश्ट उठा है क्योकि इसे मैं खुद यूज कर रहा हूँ तो आपको सारे सवालों के जवाब मिल सकते है और अगर आप इस वीडियो को शेयर करोंगे तो अच्छा होंगा क्योकि और भी ऐसी मज़ेदार वीडियो आने वाली है जोकी मंगलवार और शुक्रवार को पब्लिश की जाती है और अब आप लाइक का बटन दबाके इस वीडियो को बंद कर सकते है क्यों आप लाइक का बंद कर सकते है